नमस्ते मित्रों, कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप खुश होंगे, प्रसन्न होंगे और आरोग्य होंगे, यही मैं उम्मीद करता हूं। सदा मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और अपने इर्द गिर्द लोगों को हंसाते रहिए। मित्रों, जिंदगी की दौड़ में हमें यह महत्वपूर्ण नहीं मानना है कि कौन हमसे आगे है और कौन किससे हम आगे हैं, बल्कि यह ज़्यादा महत्व रखता है कि कौन हमारे साथ है और हम किसके साथ हैं। क्योंकि सबसे बड़ा दुश्मन जो हमारा आज का है वह इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता जितना कि हम अपने खुद को और खुद के बुरे हैबिट्स हमारे पहुंचा सकते हैं, और विशेषकर हमारे वो नकारात्मक विचार या कोई बैड हैबिट्स है। हाँ मित्रों, आज इस वीडियो के द्वारा हम उन्हीं एक बैड हैबिट्स यानी कि चाय के बारे में हम बात करेंगे कि चाय की लत यानी कि एक्सेसिव ड्रिंकिंग ऑफ tea अगर हम करते हैं या अगर चाय पीते हैं तो उसके क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं हमारे शरीर पर, हमारे स्वस्थ जीवन पर, और इसके साथ ही उनके क्या विकल्प हैं, किस तरह से हम इस लत से बाहर आएं, इन सारी बातों पर आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले इस वीडियो का शुरुआत करता हूं मित्रों कि चाय का हमारे शरीर पर क्या-क्या दुष्प्रभाव पड़ता है। तो आज हर घर में मित्रों चाय के साथ ही आतिथ्य किया जाता है। कोई भी गेस्ट हमारे यहाँ आते हैं उन्हें चाय या कॉफ़ी ही प्रस्ताव दिया जाता है। सिर्फ 200 साल पहले आप जाइए मित्रों, अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो पता लगेगा कि भारतवर्ष में चाय नाम की कोई वस्तु नहीं हुआ करती थी। यह कैसे हुआ, यह बदलाव आखिर आया कैसे? तो यह अंग्रेजों की ही then है। आज आप देख पा रहे होंगे कि कई लोग ऑफिस में दिन भर चाय पीते रहते हैं, यहाँ तक कि उपवास के दौरान भी, एकादशी व्रत या कोई भी व्रत करते हैं जिसमें फास्टिंग रखते हैं, फिर भी चाय पीते रहते हैं। मित्रों, यह सच्चाई है कि चाय आज दुनिया के सबसे प्रिय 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 पेय पदार्थों यानी कि ड्रिंकिंग मटेरियल में आ चुका है। सबसे लोकप्रिय किस्म जो है इसकी हरी रंग की होती है, काली होती है, उलोंग होती है, और ये सभी कैमिलिया साइनेसिस नाम के पौधे की पत्तियां से चाय पत्ती बनाई जाती है। मित्रों, कुछ चीज़ें होती हैं जो एक गर्म अगर हम चाय पी लेते हैं तो ऐसा हमें लगने लगता है कि बड़ा ही संतोषजनक स्थिति में हम आ गए, सुखदायक स्थिति में आ गए। लेकिन यह एक कप पीने से हमारी परेशानी दूर नहीं होती है मित्रों। हालांकि अधिकांश लोग इस चाय के माध्यम से इस सेवन का बहुत ही स्वस्थ विकल्प मानते हैं कि चाय पी लेने से हमें संतोष हो जाता, सुख हो जाता। जो हमारी प्रति कप होती है दिन में मित्रों 2 से 3 कप, जो कि 300 टू 400 एम एल तक आप रख सकते हैं अधिक से अधिक, इसके तो इतने ज़्यादा नकारात्मक दुष्प्रभाव नहीं होते। हालांकि दुष्प्रभाव तो होते ही हैं, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप किसी क्रोनिक डिजीज में या एक्यूट डिजीज में आप ऑलरेडी फंस चुके हैं, तब तो आपके लिए यह चाय बहुत ही ज़्यादा दुष्प्रभाव वाले हो सकते हैं। मित्रों, हम अक्सर डॉक्टर के पास कोई ना कोई बीमारी लेके जाते हैं। क्या आपने सुना है कि चाय की मनाही करते हैं? अक्सर हमने सुना है वो मना करते हैं मद्यपान के लिए, धूम्रपान के लिए, यानी कि शराब, सिगरेट, तंबाकू के किसी फॉर्मेट को या इलीगल ड्रग्स को छोड़ने की बात कहते हैं, पर चाय कभी नहीं करते हैं छोड़ने की। क्यों? क्योंकि यह हो सकता है कि चाय के गिरफ्त में वो खुद ही हो, या हो सकता है उनके सिलेबस में यह ना रही रहा हो। लेकिन अगर आप एक कुशल वैद्य के पास जाएंगे तो वह हमेशा चाय को सर्वथा छोड़ने के लिए आपको सलाह देंगे। चाय की हरी पत्ती मित्रों अगर उबाल कर पिया जाए तो उसमें कोई भी बुराई नहीं पाया गया है, परंतु वही जब यह फर्मेंट होकर यानी कि फैक्ट्री में जाकर दुनिया भर का प्रोसेस के बाद आती है और काली हो जाती है, तब यह काली हुई जो चाय पत्ती होती है काफ़ी बुराइयों को लेके आती है। अब हम बारीकियों से जानेंगे कि किस तरह से हमारे शरीर को यह प्रभावित करती है। तो मित्रों, अगर हम भारत में हैं तो भारतवर्ष की पहले बात कर लिया जाए कि हमारे देश जो हैं गर्म के रूप में ही, यहाँ के अधिकतम हिस्सा जो भारत का है गर्म ही रहता है, और यह चाय पीने से और भी गर्म बढ़ जाती है। और जैसा कि हम जानते हैं आयुर्वेद के अनुसार वात, पित्त, कफ, अगर आप आरोग्यता चाहते हैं तो ये तीनों में पूर्णतः संतुलन चाहिए, जो कि किसी में होता नहीं है। और यह चाय हमारे शरीर में पित्त की मात्रा बढ़ा देती है, यानी कि एसिडिटी बढ़ा देती है। और हमारे शरीर को क्या चाहिए आरोग्यता के लिए? अल्कलाइन चाहिए, और यह एसिडिटी दे देती है, जिसमें हमारे लीवर के अधिकतम ऊर्जा इस एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करने में यानी कि अल्कलाइन बनाने में लग जाते हैं और बाकी कहीं लगा नहीं पाते। हम मानते हैं कि चाय पीने से यह हमारी भूख मर जाती है, लेकिन इसके साथ ही हमारे दिमाग भी सूखने लगते हैं, गुदा और वीर्याशय ढीले पड़ जाते हैं मित्रों। अब अगर एक एक अंग लेके बात किया जाए तो चाय के जो दुष्प्रभाव हैं उसका अगर स्टोमिक की बात की जाए तो चाय में जो मौजूद है मित्रों Caffeine, जो कि सिक्स परसेंट तक होते हैं, यह हमारे स्टोमिक के निचले भाग एसोफेजियल स्फिंक्टर जो कहते हैं, इनको आराम देने और पेट में एसिड के उत्पादन को बढ़ाने की क्षमता के कारण पहले से ही मौजूद जो एसिड है रिफ्लक्स को, उनको बढ़ा देते हैं और हमारे अंदर नाराजगी और ज़्यादा एंजाइटी बढ़ जाते हैं। और अगर दूध से बनी चाय की बात करते हैं तो इनके अधिकतम सेवन से हमारे आमाशय पर बुरा प्रभाव पड़ता है और पाचन क्रिया को भी क्षति पहुंचाता है। जो लोग बहुत ज़्यादा चाय पीते हैं उनकी आंतें जवाब दे देती है, यानी कि हेवायर हो जाती है, तहस नहस हो जाती है, कब्ज घर हो जाती है और मल निष्कासन में भी बहुत समय लगता है और बहुत तकलीफ भी होती है। चाय की पत्तियों में मौजूद मित्रों ये टैनिन, जो कि चाय के कड़वाहट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वह सूखे स्वाद के लिए जिम्मेदार भी है। और टैनिन की जो कसैले प्रकृति वाला जो स्वाद है, प्रकृति है, यह हमारे डाइजेस्टिव जो टिश्यू हैं उनको परेशान कर देती है, इरिटेट कर देती है और इनमें असहज लक्षण पैदा कर देती है, जिसमें कि नौसिया, वोमिटिंग, जो मितली या पेट का दर्द तक हो जाता है। मित्रों, ये चाय पीने से आखिर होता क्या है? तो इसमें Caffeine है और Caffeine में एक विशेष गुण है, ये कहते हैं हैबिट फॉर्मिंग स्टिमुलेंट है ये, यानी कि आपको इस हैबिट को रिपीटेड करने के लिए, एडिक्शन के लिए भी प्रमोट करेगा। यानी कि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि आप चाय पिएं और दोबारा आपकी इच्छा ना हो, यानी कि ये हैबिट फॉर्मिंग स्टिमुलेंट इसमें होते हैं Caffeine में। Caffeine एक आदत बनाने वाला उत्तेजक पदार्थ माना जाता है जो चाय या किसी अन्य स्रोत से, नियमित स्रोत से हमारी निर्भरता उस पर ओवर dependence कर देती है। और अगर आप विड्रॉल चाहते हैं, Caffeine से वापसी चाहते हैं, तो कुछ समय के लिए आपको ऐसे लक्षण जैसे सिर दर्द, चिड़चिड़ापन, हृदय गति में वृद्धि या थकान आदि भी शामिल हो सकते हैं। इतने ज़्यादा इसमें स्टिमुलेंट में गुण होते हैं। मित्रों, अगला बात करूं तो यह विटामिन्स जो कि हम अपने संपूर्ण आहार प्रणाली में हम यह ध्यान देते हैं कि हमारी आहार प्रणाली संतुलित हो, जिसमें carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals और वाटर, ये सब कंटेंट संतुलित हो। तो बहुत मुश्किल से बहुत छोटी सी मात्रा ही हमारे शरीर को चाहिए विटामिन्स, और मिलती भी है कायदे से। लेकिन वो विटामिन जो बड़ी मुश्किल से मिली है उन्हें ये नष्ट कर देते हैं Caffeine. मित्रों, अगर प्रेगनेंसी की बात की जाए कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी इनका क्या प्रभाव पड़ता है, तो गर्भावस्था के दौरान चाय में जो Caffeine का अत्यधिक संपर्क आता है मित्रों, वह गर्भपात या उसके शिशु के कम वेट करने के लिए भी या और भी कई जटिलता, लेबर की जटिलता को भी योगदान कर सकता है। हर्बल चाय यहाँ तक कि मित्रों, इसकी भी सावधानी से ही उपयोग किया जाना चाहिए गर्भावस्था में, क्योंकि इसके भी लेबर के दौरान प्रॉब्लम हो सकते हैं। इसके सेवन से मित्रों, चाय के अधिकतम सेवन से हमारी मेमोरी दुर्बल हो जाती है, यानी कि स्मरण शक्ति बहुत ही कमजोर हो जाती है। अब अगर हेडेक की बात की जाए, हम कहते हैं कि चाय नहीं पिए तो हेडेक हो रहा, तो अगर नियमित रूप से चाय अत्यधिक मात्रा में पी रहे हैं तो इसमें जो उपलब्ध Caffeine है इससे हमारे क्रोनिक हेडेक हो सकते हैं मित्रों, ना कि ये छुड़ाता है, यही रिस्पॉन्सिबल होता है हेडेक के लिए। चाय के अत्यधिक सेवन से मित्रों हमारे लीवर भी डैमेज हो जाते हैं, क्योंकि यह चाय एसिडिक नेचर बनाता है और हमारे शरीर को अल्कलाइन बनाने पड़ते हैं और ये इतना बना नहीं पाता है। चाय के पीने से मित्रों कैंसर तक की होने की संभावना भी पाई गई है। अब अगर अनिद्रा, स्लीपलेसनेस की बात की जाए मित्रों, तो इसकी शिकायत जो होती है उसके लिए भी चाय रिस्पॉन्सिबल माना जाता है, क्योंकि चाय से अधिक Caffeine का सेवन, जिसमें कि मेलाटोनिन उत्पन्न होता है, यह हमारे नींद की जो क्षमता है लेने की, उस हार्मोन को कम कर देता है। यानी कि Caffeine उस मेलाटोनिन को कम कर देता है, जो कि हमें सोने के पैटर्न को भी बाधित कर देता है। मित्रों, अगर आप चाय बहुत ही ज़्यादा पीते हैं तो आप देखिएगा आपके शरीर में लोहे की यानी कि आयरन की भी कमी जरूर होगी, क्योंकि चाय टैनिन नामक यौगिकों के एक वर्ग का समृद्ध स्रोत है और यह टैनिन कुछ खाद्य पदार्थों में लोहे से बंध सकते हैं, जिससे यह पाचन तंत्र में अवशोषण के लिए अनुपलब्ध हो जाते हैं, यानी कि अवेलेबल ही नहीं रहेगा। और आयरन की कमी मित्रों दुनिया में सबसे आम पोषक तत्वों की कमी में से एक है और यदि आपके पास आयरन का स्तर बहुत ही कम है तो अत्यधिक चाय का सेवन आपकी स्थिति को और भी बदतर बना सकती है। चाय में मित्रों आयरन अवशोषित ना कर पाती है यह, जिसके वजह से यह एनीमिया भी हो जाते हैं। और इसमें मौजूद Caffeine जो लत लगा देता है, और जानते ही हैं हमेशा लत बहुत ही बुरी होती है, क्योंकि वह एक dependence, जीवन के लिए dependence बना देता है, उसी को लत कहते हैं। चाय का सेवन मित्रों हमारे ब्लड की जो उष्मा होनी चाहिए, नेचुरल टेम्परेचर जो मेंटेन होना चाहिए, उसको भी नष्ट कर देता है। मित्रों, अगर हम आज बात करें डिप्रेशन, एंजाइटी, टेंशन की, तो यह इसके लिए भी चाय रिस्पॉन्सिबल होता है। हमारी चिंताओं को, तनाव को, बेचैनी को भी बढ़ा देती है, क्योंकि चाय की पत्तियों में प्राकृतिक रूप से Caffeine होता है। चाय या किसी अन्य स्रोत से अधिक मात्रा में जब Caffeine का हम सेवन करने लग जाते हैं तो ये सारी भावनाएं जो है, निगेटिव भावनाएं, इन सब में बढ़ोतरी हो जाती है। मित्रों, अब अगर हृदय की बात करें तो हृदय में किस तरह से यह प्रभावित करता है, तो Caffeine हमारे हृदय पर बहुत बुरा प्रभाव डालती है। क्योंकि इसका हम सेवन करते हैं तो यह हृदय के रोग को भी उत्पन्न करने में कई तरह से सहायक होता है। चाय में Caffeine जो है मित्रों, जो छह परसेंट तक होता है बताया ही, यह रक्त को इम्प्योर कर देता है, कंटेमिनेट कर देता है, दूषित कर देता है और शरीर के कई अवयवों को कमजोर करने लगता है। और शरीर में जब यह चाय जाता है स्टोमिक में, तो हमारे खून को भी गंदा कर देता है और यह गंदा खून ही हमारे चेहरे पर आते हैं, जो कि कई तरह के एक्ने, लाल फुंसियाँ आदि वगैरह निकल जाते हैं, आप देख ही पा रहे होंगे। तो चाय से स्नायविक गड़बड़ियाँ जो कि स्पाइन से संबंधित हैं, नर्वस सिस्टम से हैं, इन सब पर भी आते हैं और इसके साथ ही हमारे पेट में कमजोरी आ जाते हैं, गैस आ जाते हैं।
चाय में मित्रों कुछ ऐसे यौगिक हैं जो कि मतली का यानी कि नौसिया का कारण भी बन जाते हैं, खासकर जब बड़ी मात्रा में खाली पेट में इसका सेवन किया जाए। यानी कि कई लोग हैं जगते ही चाय पीते हैं, तो आपके लिए कितना हानिकारक होने जा रहा है यह आप समझ सकते हैं। चाय से मित्रों न्यूरोलॉजिकल गड़बड़ियां भी आ जाती हैं, इससे डिजीनेस आता है। चाय में जो Caffeine है उसकी बड़ी खुराक लेने से हमें चक्कर, डिजीनेस जो है वो आने लगता है। यह विशेष दुष्प्रभाव दूसरों की तुलना में कम आम है और आमतौर पर केवल तभी होता है जब इसका सेवन आप 6 से 12 कप तक यानी कि लीटर से भी ज़्यादा करने लग जाते हैं। मित्रों चाय में ही उपलब्ध होते हैं यूरिक एसिड, और यूरिक एसिड हमारे जॉइंट्स में जमा होने लगते हैं। अगर हम सक्रिय जीवन नहीं बिता रहे हैं तो जॉइंट पेन शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही यह मूत्राशय या मूत्र नलिकाओं को निर्बल कर देती है यूरिक एसिड, क्योंकि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा उन पर किडनी पर लोड आता है, जिसके परिणाम स्वरूप चाय का सेवन करने वाले व्यक्ति को आप देखेंगे जो अधिक करते हैं, बार-बार मूत्र आने की समस्या हो जाती है। इससे दांत की भी समस्या आती है मित्रों, यह भी खराब हो जाते हैं। अक्सर हम देखते हैं रेलवे स्टेशन या टी स्टॉलों पर बिकने वाली चाय हम मजबूरी बस या <laughs> जो भी कह लीजिए शौक, हम सेवन कर लेते हैं, क्योंकि अब देखिए वो क्या करते हैं, बर्तन साफ करते हैं क्या, उसी बर्तन में बार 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 बनाते रहते हैं और इसके कारण क्या होते हैं, उस चाय में विषैलापन आ जाता है। मित्रों चाय को कभी भी दोबारा गर्म कर ना पिएं तो यह बेहतर होगा। और बाजार की चाय अक्सर आप देखते होंगे कि अल्युमिनियम के भगोने में खदकाकर बनाई जाती है, काफ़ी देर तक बनाते हैं। चाय के अलावा यह अल्युमिनियम की भी घुल कुछ सोलुबल आ जाते हैं उसके एलिमेंट भी, जो कि हमारे पेट की सामान्य प्रणाली हैं, उनको बर्बाद करने में इनकी भूमिका होती है। मित्रों कई बार हम लोग बची हुई चाय को थर्मस में डालकर रख देते हैं और इसे भूल कर भी ज़्यादा देर तक थर्मस में रखी चाय सेवन ना करें मित्रों। जितना हो सके चाय पत्ती को कम उबालें तथा एक बार चाय बन जाने पर इसका पूरा इस्तेमाल कर दें और चाय पत्ती को तुरंत फेंक दें। तो इस तरह से इसके प्रभाव को, दुष्प्रभाव को घटा सकते हैं। ज़्यादा चाय पीने से मित्रों खुश्की आ जाती है और आंतों के स्नायु भी जो गोट्स कहलाते हैं वह भी कठोर हो जाता है। चाय के हर कप के साथ एक या अधिक चम्मच शक्कर ले ली जाती है, जिसके कारण यह हमारे वजन बढ़ाने में ए, काम करता है। अक्सर लोग और क्या करते हैं, चाय के साथ नमकीन, बिस्किट, पकौड़ा आदि लेते हैं, वो फिर से फैट, वजन और बढ़ाने में भी काम करता है, जो कि एक शुद्ध आहार नहीं है।
यह विरुद्ध आहार है मित्रों, इससे कई तरह की त्वचा रोग भी हो जाती है। डायबिटीज रोग के लिए भी यह चाय रिस्पॉन्सिबल है। चाय कॉफ़ी के विनाशकारी व्यसन मित्रों जो फंसे हुए हैं वो हमेशा अपने स्फूर्ति का बहाना लगाते हैं कि नहीं इससे हमें आलस खत्म हो जाता है। तो यह तो एक जुआरी का व्यसन के जैसा है मित्रों, जो अधिकाधिक गहरे डूबते ही जाते हैं और वो निकलना नहीं चाहते। तो हमें निकलने का प्रयास करना। जो इसमें डूब गए हैं मित्रों, लत में, व्यसन में, चाय अति एक्सेसिव सेवन, वे लोग शरीर, मन, दिमाग और पसीने की कमाई को व्यर्थ गंवा देते हैं और भयंकर कई तरह की व्याधियां, बीमारी जो है, क्रोनिक डिजीज, एक्यूट डिजीज, ये सब में फंस जाते हैं। अब ये सब तो दुष्प्रभाव था। अब इसके लिए हमें करना क्या है, तो आइए हम कंक्लूजन पार्ट में आते हैं। तो सबसे पहला तो यह संकल्प कर लीजिए कि हमें चाय नहीं पीना है। धीरे धीरे बंद कीजिए, एक बार के ही बजाय आप थोड़ा सा क्वांटिटी वाइज घटाइए, क्वालिटी वाइज घटाइए, उसमें चाय पत्ती कम दीजिए, चीनी कम दीजिए। और आप अगर एक कप पीते हैं यानी कि 200 ml पीते हैं तो 100 कीजिए, 75 कीजिए। इस तरह से धीरे धीरे आपको ज़्यादा अप्रिय भी नहीं लगेगा और धीरे धीरे आप एक सप्ताह का टारगेट रखिए, एक महीना का टारगेट रखिए, या फिर अगर दृढ़ संकल्प शक्ति आप रख सकते हैं कि सडन, तो सडन भी छोड़ा जा सकता है। तो इस तरह से आपके सिर दर्द, कई लोग बोलते हैं कि अगर मैं चाय ना पीऊँ तो सिर दर्द होने लग जाएगा। तो धीरे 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 जब करेंगे, माइंड में सिग्नल जाएगा, तो आप तरोताजे भी बने रहेंगे। और अगर ज़्यादा ही लग रहा आपको तो सुबह उठ के ही ताज़ा गर्म पानी पी लीजिए, तो आपका प्यूरिफाई हो जाएगा, डिटॉक्सीफाई हो जाएगा। चाहे तो आंवले के टुकड़े उसमें मिला लें गर्म पानी में, चाहे तो एलोवेरा मिला लें। तो इस तरह से कई चीज़ है मित्रों। हमारा तो यही कहना होगा कि आप पर्याप्त साउंड स्लीप लें। यह Caffeine की समान जो हमें Caffeine से जो मिलती है उसी के समान मात्रा में थकान को जो हटाने का गुण है, ध्यान की कमी लाने का, खराब यादाश्त का अनुभव होने का, ये सब की संभावनाओं को कम कर देगा अगर आप पर्याप्त साउंड स्लीप ले रहे हैं। साउंड स्लीप तभी आएगा मित्रों जब आप प्रॉपर एक्सरसाइज करेंगे, अपने करियर से, लाइफ से संतुष्ट होंगे। अगर आप चिंताग्रस्त होकर बेड पर जा रहे हैं तो साउंड स्लीप कहाँ से आएगा? तो आपको कंटेंटमेंट लेना है तभी तो आएगा। और अपने बॉडी को हाइड्रेटेड रखिए, हमेशा पानी पीते रहिए सफिशिएंट मात्रा में। मर्द हैं तो 3.8 और औरत हैं तो 2.6 लीटर तक ले सकते हैं। मित्रों, अच्छी तरह से जब हम हाइड्रेट करते रहते हैं अपने शरीर को तो Caffeine युक्त जो पेय है उनकी मात्रा की ज़रूरत बिल्कुल ही नहीं पड़ेगी। यह चाय को काटने के लिए उसके बाद आपके सर दर्द, थकान, चक्कर आदि सारे जोखिम को कम कर देगा। मित्रों, अब चाय की विकल्प की बात करते हैं। तो चाय की विकल्प के बारे में आप अगर आप सर्च करेंगे तो कई तरह के नाम सुनेंगे। Black tea, green tea, oolong tea, white tea, matcha tea, yerba tea, decaffeinated tea, herbal tea, कई तरह के टी आएंगे जो कि नाम बदल के बेसिकली ये टी के जो सारे दुष्प्रभाव है वो सब उसमें शामिल है मित्रों, यह आप जान लीजिए। अगर आप इन्हें बिल्कुल ही नहीं छोड़ पा रहे हैं तो फिर भी यह सब नहीं कर पा रहे हैं तो गर्म पानी में लेमन ग्रास, तेज पत्ता, परिजात आदि के पत्ते या अर्जुन की छाल या इलायची, दालचीनी, इनमें से कुछ भी डालकर पीजिए। आपको वाटर से एक्स्ट्रा लगेगा। चाय में क्या है मित्रों, पानी से, नॉर्मल पानी से अलग है और उसी के हम एडिक्टेड हो गए हैं, इसीलिए हम चाय पर इतना ओवर डिपेंडेंट हो गए हैं। तो उसे आप रिप्लेस कर सकते हैं जो हमने आपको बताया। सुबह गर्म पानी में शहद के साथ थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपका वेट लॉस होगा, फैट लॉस होगा। तो आप किस यात्रा में हैं ये तो वन टू वन आपको खुद विचार करना है, ब्लाइंड ब्लैंकेट इस पर दिया नहीं जा सकता। जापान के लोग मित्रों इसी तरह की चाय पीते हैं और स्वस्थ और दीर्घायु होते हैं। गर्म पानी में तरह तरह की पत्तियां या फलों की पंखुड़ियां डालकर भी पिया जा सकता है, जो कि आपको संतुष्ट रखेगा। यदि आप कॉफ़ी या एनर्जी ड्रिंक की तुलना में कम Caffeine वाले, कम कैलोरी वाले, बिना मीठे वाले पेय की तलाश में हैं तो ब्लैक टी एक बढ़िया विकल्प आप समझ सकते हैं। इसमें क्या होता है, एक मजबूत अनोखा स्वाद होता है और इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान कर सकते हैं, जिसमें बेहतर कोलेस्ट्रॉल, बेहतर आंत स्वास्थ्य जो गट हेल्थ है और हमारे ब्लड प्रेशर भी शामिल है। चाय में Caffeine का अधिक सेवन करने से मित्रों हमारे चिंता, बेचैनी हो जाती, कई दुष्प्रभाव हैं। कई बार कई तरह की हम बेचैनियों, लक्षणों का, साइन सिम्टम का हम हमारे शरीर पर असर पड़ता है। तो हमें अपनी चाय का सेवन को कम करना है। Caffeine मुक्त हर्बल चाय अगर आप ले सकते हैं तो वो लीजिए, जो कि आपको एक अल्टरनेट के रूप में काम आएगा। कभी-कभी आप ये भी ट्राई कर सकते हैं कि पानी में मधुमालती की पंखुड़ियाँ, कभी मोगरे की, कभी जासवंद की, कभी परिजात की आदि डालकर भी पानी पी सकते हैं। तो यह सब तो विकल्प है मित्रों। अब आपको बोनस टिप्स देने की बात आ गई है तो मैं यही बोलूं कि सदैव जीवन में सकारात्मक रहिए, अच्छी सोच रखिए, सदा मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और आसपास के लोगों को भी हंसाते रहिए। कभी इस वाणी से किसी को इंसल्ट मत कीजिए, इंसल्ट होने की नौबत नहीं आएगी। और आप अपने चाय के विकल्प के बारे में सोचते रहिए। अगर सोचते रहेंगे तो करते रहेंगे, घटाते रहेंगे, आप टारगेट अचीव कर लेंगे। और अंतिम में मैं आपको अमृत बिंदु के रूप में यही बताऊं मित्रों कि अपने आप में स्वीकार करने की हिम्मत, क्षमता, कला उत्पन्न कीजिए, ट्रेनिंग दीजिए खुद को, और सुधार करने की नीयत अगर हम में हो मित्रों, तो हम इंसान बहुत कुछ सीख सकते हैं। उन बैड हैबिट, बड़े-बड़े बैड हैबिट्स को भी हटा सकते हैं। ये चाय क्या चीज़ है मित्रों। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ, मस्त रहें, व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें और प्रसन्न रहें। आप निरंतर Living Happily में Narendra Kumar मोटिवेशनल स्पीकर के साथ बने रहते हैं, इसके लिए सहृदय धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।